आज हम आपने मेमानों को एक ऐसे खास दोस्ते मिलवाने जा रहे हैं, जिनोंने बहुत कम उमर में अपनी मेहनत से, अपनी कर्मटता से अपने नाम को स्थापित लिया है। आज हम आपको एक ऐसे विधायक से मिलवाने जा रहे हैं, जो कि साथ में नारी हैं, और साथ में नारी के दर्द को उन्होंने समझा दी हैं। और इसी के साथ आज हम अपने दर्शकों को उस मेमान से रूगरू कराने जा रहे हैं डॉक्टर मंजू शिवाज जी से जो कि विधायत हैं मोधी नगर से बीजेवी पार्टी से और ये भी जानेंगे आज कि उम्मेले योगी सरकार ऑन्हें किस तरीके से उनकी क्या प्लेनिम्स हैं किस तरीके से वो समाच को और नईề चीजे को ते रही हैं और क्या नई चीजें देना चाहें इन comfy चीज attrib करेंगे आज हम अपने दर्शकों को रूग़गरू कराने जा रहें कि इस तरीके से आप यहां तक तरशो सफ़र आपने तैगी किया है? मैं चाहूंगो कि वह आप हमारे तरशों के दाब शेर मैं आप प्रोफेशन, गाइनकुलोगिस्ट हो, लेक्रोस्पोपी सर्जिन हूँ और 91 से मोगी नगर में मैं अपने हॉस्पिटल में काक्षिनल हूँ और अपना मेरा हॉस्पिटल है जो एक अच्छा अलेक्रोस्पोपी सेंटर है और उसमें सभी प्रांचेस हैं, तो 91 से लेके 2014 तक, 2012 तक पोड़ा हूँ मैं यहां पर आराम से टॉप भी कर रही थी, लेकिन कुछ ऐसा बदलाव आया कि चेर्मेन इलेक्शन में सीटों को अचानक से महिला कर दिया गया जबकि कुछ अच्छे लोग जैंस उस इलेक्शन में पार्टिसिबेट करना चाहते थी लेकिन सत्ता के जबाब में और कुछ लोकल पॉलिटिशन ने उस सीट को महिला गड़ लिया तो मैंने का ठीक है भई पढ़ी लिखी महिला आनी चाहिए पॉलिक्स में इलेक्शन लड़ा गाउं की शेहर की सबर, अमीर, जबरकियम, पढ़ी लिखीन, अधपर्ड, सभी करेकी महिला जाओ को उप्नी पार्टी के बारे बताया और उसके लिए काम करा फिर मैंने जो अपने कैंप्स में लगाती थी उनको मैंने बढ़ा गिया शोचल वक मेरे पहले से ही चलते थे वह काफी शांत रूप से चलते बहुते थे तो समी लोग मुझे जानते थे चलत मोधी नगर के उसके बार भी विजिए उनकों करते मुझे अबले का टिकेट मिला और काफी मंझन के बाद पार्टी ने जाला वोटिंग करी है कि बहुत जाला बोटिंग करी सबसे बड़ी वारती थी कि वोटिंग बहुत जाला करी 65.9% हमारे वोटिंग वी, 3.2 लाक वोटर है हमारे और हमारे हम 2.13 लाक वोटिंग वी और आपको जानकर अजम्बा होगा कि 51.2% वोटिंग मेरे लिए हुई और बाकी की वोटिंग जो है आदर्स 9 कंडिडेट्स के लिए हुई और जन्ता ने मुझे इतने भारी बहुमत से जिताया है जबकि मेरे सामने 2 sitting MLA एक मोधिनगर के MLA एक हमारे मुरादनगर के MLA और एक sitting हमारे यहां के chairperson की तो उस परिवार से इन तीनों के sitting जो MLA और chair थे हैं इनके विरुद मेरा चनाता तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है कि मैं लड़ी भी election और मैं TP और अब मेरी दिम्मदारी यह है कि मैं समाज के लिए काम करूँ क्योंकि पूरा medical profession बहुत अच्छा medical profession इसमें मैं बहुत अच्छे से काम कर रही तो छोड़के मैंने अपनी ब्रांच बदलिये तो नैशरली मैंने कुछ सोच के बदलाओगा क्योंकि पॉपुलरिटी और पैसा और जो कुछ भी आर्मी को चाहिए होता है वो समें गेंड कर चुकी थी तो मुझे लगा कि नहीं अच्छे पढ़ई के लोगों को आना चाहिए वो स्टालों में लाइट की कोई वबस्था नहीं की पढ़ाई का स्टाड़ गुब दाउन चला गया था अगर हम बेसिक स्कूल लें हमारी पार्चालाई जोने सुने साथा लिए उनकल होने के सेंटर्स ननते चले गए तो एक अच्छा श्टूड़िंट आगे नहीं आरा था प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेज, इंजिनियरिंग कॉलेजेज, BCA, MCA, सारे खुलते चले गए और आपको जातकर अचमबा होगा कि हमारे इस पश्चिमी उत्तरप्रदिश में इतने जादा प्राइवेट कॉलेजेज हैं लेकिन सरकारी अगर मेडिकल कॉलेजेज में हम न इंजिनियरिंग कॉलेजेज, प्रेटनरी कॉलेजेज, टेक्स्टाइल, रिस तरह की चीदे, BCA, MCA, BADK और सेंटर्स बढ़ने चाहिए, यह सब होना चाहिए, हमारे सांचक बहुत प्रोग्रेसिव माई है, वो इस दिशा में काम करते रहते हैं, तो मुझे मुझे जाते हैं, वो क्यों ना हमारे बच्चे मोधी नगर में ही रुखें, उनकोर उसका यह मिले, मन्जुनान हम यह माने कि मोधी नगर में मोधी का जादू चला, और आगे भी चलता रहेगा मुझे पूरा विश्वास है, और आगे मोधी जी और योगी जी दोनों का जादू मैं वही आना चाहरा था, कि जिस तरीके से मोधी नगर में जी जो चल रहा है, और उन्ही की शायद यह गर्मानता थी, जो योगी जी को उन्हें मुख्यमुंत्री के पद पे लाकर खड़ा खड़ा, तो ऐसे संधर्व में, ऐसी सुचेशन में, आप किस तरीके से मानती हैं योगी जी के पैफले हैं, या जो जिस तरीके ते धरादर पैफले लिये जा रहे हैं, उन्हें आप कितना सहाँ है? जब रवस्ता बहुत खराब हो जाती ही, तो बिलकुल इमर्चेशन की दुरृबachsen की कि जड़बर हो डिये हैं? और अपने चारो तरफ जो उसकी तीम है उसके उपर विशास होना चलिए तब हम इमर्जंसी में कोई डिसेजन ले सकते हैं और उसको समालने की कोशिश कर सकते हैं जो मोधी जी ने डिसेजन लिए उनका नतिकर यह है कि आज देखिया हमारी इतने राजी में सकता हैं और मोधी जी इतने हिमत वाले वेक्ति हैं कि हम चुनाब से पहले उनने नोट बंदी करती हैं लेकिन आप देखियें नोट बंदी का हमारे चुना पे कोई लागे कर संभी हुआ हमारे दिली के चुना भी हम दीत हैं तो इस्ट्रिक्ट फैसला जो की चन मानस के ध्यान में रखते ही लिया जाए और बिगा डरे दें क्योंकि उनकी सभी की अपनी पाक साफ इमेज है उनके पास ब्लैक नमी की उनों परफबंदी कर दी और सब के ले कर दी पीजेवी के लिए कर दी सभी अलों के ले कर दी तो आम जनता वहाँ है यह जो दो नमबर का पैसा है यह निकल गया और अब डिजिकल मार्जन से तो दो नमबर का पैसा रही गाए जो सारा अनलाइट ट्रेस्टरिशन सोगे एक पश्पे और मैं आपकी राय जानना चाहूंगा कि जैसे हाल में अभी अभी 36 गर्णे जो सुप्राम का जो बहुत आपने देखा होगा कि काफी लंबे टाइम से यह बार-बार ऐसी बारताते जो हैं यह ऐसे सदने जो है हमारे सैनी को को दिये जा तो आपको क्या लगता है कि कहीं न कहीं अभी इसमें नरम रुख जो है वह इक्तियार हो रहा है या इसमें कुछ कड़ा भी कड़म उठाए देखिए दूसरे देशों से लड़ाई करना विरोधियों से लड़ाई करना बहुत आसान है लेकिन अपने घर में ही जब कुछ विरोधी पक्ष्में खड़े हो जाए तो हैं वो अपने ही अपने ही भाइधेन है हाला कि वो अलगाववाद के तहत अलग चले गए हैं तो उनसे लड़ाई करना एक बहुत मुश्किल काम रहता है लेकिन मोदी और हमारे जो जो अपने मुख्यमंतुरी है वो बहुत शिदत से लगे मैं रवाद की और देखिए नमन करती हूं मैं उन वीरों को जिनों मैं अपनी इस चान पुरबान कर दी कितना प्रोग्रेसिव का हमारे मुख्यमंत्री आदर्निय रमन सिंह कर रहे हैं कि वो सड़के बना रहे है जंगल में आपको पता है कि शक्तिसगर का जंगल है बहुत ही देंस फॉरेस्ट है और उसमें सड़के महीं है पुराने समय में सड़के बनाने की कोई हिम्मत नहीं कर पाता था हमारे जो पता है ज़के बनाने के समय में जिससे मैं चाहँ हूँ है कि आप उस तर भी अपनी पतिकिरिया रखें अजब बार बार हम बात करते हैं बेटीयों को बचाये और कही ना कहीं हमारे BGP सरकार का एक हिस्सा भी है कि बेटीया बचाओ, बेटीया पाओ को लेका जो खरार किसंगे पशो को काट गिया जा रहा था एक जापार का रूपिया जा रहा था आपको सुनके अजंबा होगा कि slaughter houses का जो drainage है उंडर ग्रांड वाटर तक में ट्रेन कर दिया जा इस तरह की हर्कत बें चल रहेंगी इनोसंट जो हमारे अनिमल्स है उनको मार काट दिया लिया चोटे अनिमल मार दिये बड़े अनिमल मार दिये तो उसमें योगी जी ने कि सब्सक्राइब लिया और कोई भी मुझे लगता वर्व इससे परिशान नहीं है आज सब लोग अपने से साथ से काम में लगें और दूसरा उनने जो लिया था कि का मतल यह है कि जो लोग अनिमार को परिशान करते हैं उन्हें पहर भापस है वापर लेकिन आज मुझे नहीं लगता एक शुरक्षा का बातवरण है और धीरे दिरी सब कुस बजल रहा है लड़क्या आसे नौकली बी जा रही है और यहां जुक्तून ही के स्वानितु ही था लेकिन लेकिन संस्क्रत्ती विक्रत कृषण में विक्रत हUh ले ले उसने कि परता पचता गई बहुत सारे लोगों से बचाने लु緊 में लएख। दिन का विवाज उता था पहले हमाया वो रात में कर दिया लिया कि चुचा पंड़ी की शादी कर दो पता ना चले कि इतने शादी करी किस नहीं नी करी तो ये इतने हमारे गुलामी रही तुर्क आये मुगल आये अग्रेज आये तो इसमें हारी थोड़ी चीजे बिगड़ गई और उसी में आपने देखा हुआ कि एक सथी प्रसा भी चली क्योंकि महिलाओं के साथ इतना गुर्वे वगर होता था चिताउन के क्लिए में तभी आप जाके देखिए आपके रहों पर जाएंगे जब आप इस स्थान को देखेंगे कि कितनी राजपुता निया महाँ पर पूदी हुदी आप उस मिट्टी को लेके मंदिर के साथ रखेंगे इतना सम्मान हो जाता है आप तो महिलाओं क्या क्या करती है विचारी चिता में उस सफे मर पड़ती थी उनके पती ने रहें उनके साथ दौराचार करेंगे चोटी-चोटी बेटी ऑंके साथ दौराचार करेंगे तो वो उच जाती थी वो समय की कुपारती लेकिन वो पुछ उपरथा का रूप लेके घरमे न मर गया तो महिला को उसी के साह जला दिया दिरे भी समाज बदलाव आया और देखे जतना हम मौडन हो जाते हैं जो मौडन चीज़ है उनका हुआ है, अल्टासाउंस आये, उनसे जो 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 गेने डिफेक्स देखने के लिए अल्टासाउंस का उगी होगा लेकिन इनसान ने बड़ी शातर दिमाग के साफ उससे मे यह की बंचवाद है लड़कियों से चलेगा, यह सारे जो समाजित कारण से इसके कारण लड़कों बढ़ावा दिया गया लेकिन आज मोदी ही है, अपने कुर्पे का पला उठाके, हर्याना से मांगा था कि आप मुझे मेरी बेटिया देजिए, मैं आपके लिए बहुत कर द मैं अपने मन में ठान लिया था कि मैं कोई फीमेल कृटिसाइड नहीं करूंगी, मुझे बहुत प्रभावा आते है, मैं खलाना हूँ, मैं तो नेता हूँ, मैं अभी नेता हूँ, और पद्रकार भी आते हैं, लेकिन और पदमाज भी आजाते हैं कभी दोगी, अजी ठाना यह हैं, लेकिन मैंने मन में सोच रखा था कि यह काम मुझे नहीं करना हूँ, और जब लोगे ठान लगे काम नहीं करना तो नहीं होगा, तो उसमें पुलिस प्रशाशन, सर्गार का कंट्रोल, उससे जाब है यह है कि विचाल खराप पद ले, लड़की उपढ़ाई हो, द जहां आम एक तरफ बात कर रहे हैं, बेटियों को बचाने की, लड़कों को बचाने की, वहीं दूसरी तरफ यही बेटियां, यही बेटे, नशे की तरफ बहुत जादा बढ़ते जा रहे हैं, तो मैं ऐसा नहीं लगता, मैं यही सवाल आप से इसे दॉक्तर के नापे मैं जहां आपके इसका मुझे उतर में, कि जिस तरीके से आज लुबा नशे की तरफ बढ़ चुपा रहे हैं, उन शीजों को ध्यान में रखते वेए क्या मुझी सकता हैं, को ऐसा कळा कबन नहीं उत्रहे हैं, जिससे एक लिस्ट हमारी बेटियां को रची बेटियां को रची गलाओं पर फटलिटी खम हो जाती है, उनके बच्छे हमें कर जैने फेक्ट्स आते हैं करसाने रची आज अले देप्टय करती रचाने लेड़ रहते हि इंपुआ जो अगलाओं चाहता है, जिसको अबएक हमारे समाज में उन आ स्वित पाल। इंको नहीं सच्छा बी सयम पीछे तो नहीं, यह अपने उपर self confidence होना चाहिए कि मुझे शाराब नहीं करनी, मुझे सिक्रेटिस को हुँ नहीं करनी, चाहे महिला है चाहे पुरुष है और लेकि एक खोड़ी मात्रा में अगर कोई हमारी पॉर्ल कंट्री में है कि वो डिनर के साथ लेते हैं, लेकिन वो इक मात्रा होती है कि 30 ml ले रहा है हमारे लोग वो तुल भर भर के पी जाता है बिना पानी मिलाए और सड़क पर बढ़े रहते हैं तो यह कोई सफ्याता नहीं है हमें समाज में आयगा वदलाव, इस तरकार भी करेगी निशाबंदी, आप काली विभाग मेरे आ मुझे नगर में चाहपे मार रहा है मेरी बहुत सारी मैला एपरिशान्ती, तो जो दो रंबर के शराब के नकली शराब के सेंटर है, हम फे फूट शाब ले लिटा ले जा रहा है और मैंने strict order दे गया है CEO को और काहीं में मैंने कोशिक प्रजयों को पूरी कि जो हमारे ठेके हैं शराब के शराब के दुगाने हैं, इसकूलों से स्वामर्टर से अलग है इसलिए आम लोग बहुत स्ट्वी लगा है इसी modernize का एक और पार्ट हमें देखने को मिलता है कि आज की डिट में कहीं न कहीं जो क्राइम जो है दूसरी चीज यह कि मैं उस क्राइम की बात कर रहा हूं आज क्राइम बदल चुका है आज modernize crime हो गया है technology वाला crime हो गया है वो पहले वाला crime नहीं रहा है लेकिन उसके भी तरीके बदल चुका है मेरा प्रशन आपसे पहला यही है क्या Modi Nagar उन चीजों से कभी बाहर निकल पाया है नहीं बहुत निकलगा देखिये और एक feeling of security जो एक महिने में है आम जन्ता में वो हमें पिछले 10-12 सालों में कभी feel नहीं हुआ और जो total crime देखिये देखिये अभी से दो महिने पहले की बात है और इन दो महिनों में मेरे पास कोई नहीं आया थी मेरी motorcycle उठाली, मेरा scooter उठाली, ऐसी नहीं आया इसको देखिये चीजे बदल नहीं है और फिरौती पे murder हो जाते थे property dealing में murder हो जाते थे NCR के पास हमे में बहुत बढ़ती property dealing में बढ़ते ही जमीनों के दाम में इन सब में crime पढ़ा हर आधनी को कम काम करके बहुत जादा पाने की इच्छा रही और समास का नजलिया ऐसा हो गया था कि चाहे दोनंबर का पैसा है चाहे बदमाश है चाहे कितने case लगे में उस पे अगर उसके पास पैसा है तो बहुत है आप इतने political लोगों को उठाचे देख लीजिए कितने आप IAS, IPS, doctors हर गड़ भुटाले में जिनका नाम आया हर वर्थ के देख लीजिए मैं एकी वर्थ को लूँ तो सबको इच्छा ली रही कि जितना है उससे जागा चाहिए और त्रीका तो नंबर का से यह वो विचार घरा बदल गई है अब मोरीगीन है उनका कोई अकाउंट नहीं की वही उनका कोई कर देख दो जब लिए और अग्राइव परोड़ चाहिए उपर से आदमी देखता है चोटा नेता करोड़ों कमाएगा उससे चोटा नेता हजारों कमाएगा तो वह चलते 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 ते पहले आप जीरो लगा लगा के गिंप्रेते वी काई गाई चेकरा हाँ इकने लात करोड का हुटाला है आदमी को अपने उपर कंट्रोल निया नियों होता था विश्वास की ये वे सही पढ़ रहा हुआ इकने हजार करोड रुपर का हुटाला हो गया आप देखे, कोई खुटाला नी हो रहा, कोई गफला नी हो रहा, बोटी मोटी चीज़े तो समाज़ी चाती है, लेकिन चोई एक जो समाजिक समस्य है, वह भी मैं आपसे शेयर करना चाहूं मत होगी, एक ऐज दोक्टर हो नहीं में आते हैं, कई बर हमेशा ये मुद्धे आत लेकिन उसके बार जिर्वोई मांगा चंगा हो रहा है, तो ऐसे में आप मोदी नगर में भी काफी ऐसी चीज़े नजर आती हैं, तो क्या आप दोनों पेशों से हैं, आप डॉक्टर भी हैं और विधायक भी हैं, तो आने वाले टाइम में क्या हम यह कर सकते हैं, कि मोदी अगर भी इन चीज़ों से मुख्त हो पाएं, तो हमारे हमारे जो प्राजवर्श की समस्या लेकिते हैं, तो बढ़ता हुआ शिक्षा का इसदर और घटा हुआ सौस्टा इसदर और बढ़ती भी पॉपुलेशन, तो हमारे जिक्ते ही पॉपुलेशन बढ़ गई है, उस र घटा हैं, पी एक बीएस के नहीं हैं, जो प्राजवर्शन, बीटेशन, कुछ एमबीएस, कुछ M.C.S. करेंगे, तो उनकी शम्ता के अनुचार हो नहीं हमें लगाना पड़ेगा, और जो सरकारी हमारे डॉक्तर हैं, वो पी एक सी पर जाएं, तो उनको दिया जाता है, हम अब हिंदुस्तान में हमारा ऐसा है कि पर्चेपली की दवाई के अलावा आप कुछ भी क्याधी अबरवली मिल जाता है तो यह सालों से चली चीज़ आ रही है तो इसमें फीरे-फीरे हमारे मोरी की भी लगेना है कि भी महेंगी दवालिया है उन पो इसम्ता करा जाये और यह और अश्डाले थोले जा रहा है जिन पर सस्ती जर्वालिय ने है हाला कि उन पे भी हमें कंट्रोल लखना पड़ेगा, जैनलिक क्रैमिस में भी, कि सस्ती हो लेकिन सबस्टेंडर्ड ना करें, तो उसे ध्यान पड़ेगा, लेकिन जीवें पर लावा रहा है और मुझे लगता है कि जो अंट्रेंड डॉक्तर से हैं भी कटेंगे, जो अंट्र को पाटकों को एक्ष्णल का अभास हो, आज जिस तरीके से हर कॉलेज के लिए, मैडिकल कॉलेज हो, चाहे एनी कोई भी कॉलेज हो, किसी भी कॉलेज में एक्प्रिशन के लिए, डोनेशन का एक मत्ता हमनेशा हर बार सामने आता है, और मोधी नगर कही ना कही एक बढ़ाई का स्थर घट रहा है, इस सुचीशन किस तरीकी से आपने घट रहा है? देखे अभी इछले दो साल में जोल है, किसे किलिम साल में, जबसे हमारे इस सब्सक्राइब कर रहा है, तो उसमें डोनेशन से भी रोग लगी है, मोई शकार ने डोनेशन से भी रोग लग लगाई है, कि आप इतने पर संट सीविल को देंगे, इनना से जादा आप पीस में मेरे देखते देखते अगर मैं नाम नहीं लोगी, आसपास में अगर नहीं जड़ाँ, तो बहुत सारे जो हमारे मेडिकल कॉलेजिस हैं, BDS हैं, बहुत सारे एस हैं, हमारे नंदर अप सीविल कहा है, क्योंकि जो स्कूदिन्स को अगर हम सरकाली बादिम से उनको अच्छे मेडिकल कॉलिज में एडिशन मिल रहा है, तो बहुत से नहीं जाएंगे, और एक विचाब धरा आगी थी, कि मेरा विटा डॉक्तर बन जाएगा, मेरे पास तो पैसा है, मेरे बना दूगा, यह हम पैसे का धवन्ट बहुत जाजा हो गया था, लेकिए हम तो 15 सुरूपे सा सरकारी, जो हमारा मेडिकल कोलजिएं स्टेंडर किल तो तो क्योंकि यह पुरानी सरकारों था था जए हमारे सरकारी मेडिकल कोलेज ब्यानी इस पर ध्यानी मिल धिया रहा है, उनका फंड देगा, रोज़र हNने क्या होता गया तो बो यह तो पैसा कर लिए तो अब है जब अच्छे लोग आएंगे, इमानदार लोग आएंगे, उनके मन में प्रोजेक्ट आएगा, तो वो शिचा के बारे में सोचेंगे, मैं आपको एक वाक्या बताती हूं, कि मैं 91 से यहां पे रहती हूं, कि मैं अपना समाली काम में मस्त रहती हूं, मुझे कोई असा देखा स्वेटर स्वेटर स्पाटने, तो दिसम्मर के महीने में जब आप और हम बहुत मोटे मोटे कोट और स्वेटर पहन के हूं तो आप दुर्दरशा देखिए मेरे सर्दारी प्राइबरी पाट चाला पे बच्चे जो हैं एक एक कमी नहीं और उनके जिस चाट पट्टी के ब बच्चे को उन्होंने कमीजे पहना के बिचा था उनके पास चाट रखिए तो मुझे बड़ा अख्सोस कुआ कि आजा दी कि 67 years के तीन साल पहली बात रही हैं तो हमें सबसे पहले जो हैं हमें पहली क्लास से लेके अग दस्वी क्लास तब का जो हमारी प्राइबरी सुल है पहले हैं उनका स्वी क्लास के बाद बच्चा इतना बढ़ा जाता है तो हमें हो रूट लवल पर चीजे हमें सुखा था हैं पीचर की गमीकूली करनी हैं टीचर को बोलना है कि आप बच्चों को पढ़ाएंगे, मॉडरन सुषा देंगे, कंप्रूटर देंगे, सोची हमा सुखना कि मेरा बच्चा डॉक्टर एंटी नेरा इस बच्चा है, हमें यह भी सोचना है कि हमारे घर में बर्दर मांची है, उसका बच्चा कंसे हम दश्री बार भी करता है, तभी समाज बचलेगा, नहीं तो समाज में करॉप्शन, नेरोजगारी, चोरी, तकैती, यह सब जो बुरी-बुरी चीज़े हैं, यह सब समाज में होती रहेंगी, जब सारा समाज बढ़ गाएगा, तो हम आगे बढ़ेंगे, और एक चीज़ और आपके मातन से मैं कहना चाहती है, सबसे ज़्यादा हमें पढ़ाने की जरूत है, मुस्लिम लड़कियों को, क्योंकि मुस पढ़ें, इनको गोर्ट बैंक की तरह से यूज करें, इलक्षन के बाद माम लाग खतर, और उसके बाद कोई बढ़ेंगे, क्योंकि यह पढ़ेंगे, यह जागरत होने तो एक्षे लोगों को बढ़ेंगे, इनकी अपनी समय कोई, हमें शिक्षा की अलव जगानी है, स्व अधर की सुने की चुडिया था? आज भी सुने की चुडिया यह बहुत पैसा है हमारे पास, आखिर मैं चाहूँगा कि आप मारे माध्यम से हमारे युवाओं के लिए, हमारे मोधि निगरे की जनता के लिए, समस्थ भारत वास्लिएं के लिए, डॉक्तर अंजु मेरी दर से सभी युगाव के लिए ये संदेशन की कल की जो भारत की संस्कृति है जो भारत की डायूज है वो आपके उपर है आप उसे ब्रसनाइजेशन की तरफ ले जाके सोड़ें या अपनी भारतिय संस्कृति को बर्धरार रखते हुए कंप्यूटर रेज़ने जाएं वो आपके उपर है जितनी भी हमारी ये नशाख है कल चीजे हैं इस समाज में उनकों हटाना आपके उपर है हमारे पारी को ख़तम होगी आज हमारे युगाव के उपर है मेरा युगाव से निवेदत है कि कितना ही आवे बढ़ें चाहे वो ज अलवाद कुता है अपने देशी खाना अपना जाओ के खली हाग इसे राती है लाट के बावस नहीं आता है धन्याए जिन्होंने हमारे हर सवाल का बिदागी से जवाब दिया जिन्होंने बढाया कि युवाओं को संस्कारों में जाए शॉट कर लें और इसी संदेश के सा हम विदा लेते हैं मन्जू मैं से और आने वाले टाइम में हम दुआ करते हैं कि मन्जू मैं फिर दुबारा एक अच्छे कामों से एक अच्छी चीजों से वो सामने आए और अपने कर्तवड़े का वो हमेशा अच्छे से पालन करें और साथ साथ अपने दर्शकों से हम य तो भी कुछ नहीं को इसी सोच के साथ इसी अच्छे महमान को विदा लेते हुए आज हम अपने दर्शकों से विदा लेते हैं और अगली बात फिर हम आपको एक नए सास महमान से रुबरू कराएंगे तब तक के लिए नमश्या आपको झाल